नमस्ते। 2022 वर्ष आज ख़त्म हो चुका है। कल से 2023 की शुरुआत होगी। तो नए वर्ष में, नए साल में हमें कुछ नया करना है। हमें ऐसे ही सामान्य जीवन जीना नहीं है। नए साल में नया क्या करें कि हमारा जीवन सफल हो, हमें कुछ सक्सेस हो, सफलता मिले, हम पॉजिटिविटी की राह पर आगे बढ़े, सकारात्मकता की राह पर आगे बढ़े, खुशी की राह पर, सुख की राह पर आगे बढ़े। तो ऐसा हम क्या करें? ऐसे ही तो हमें कुछ मिलने वाला नहीं है। हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा जिससे हमें कुछ सफलता, खुशी, शांति, सुख, प्रगति यह सब मिले। लेकिन क्या करें तो उसके लिए आपको सिंपल चीज़ करनी है। मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आपको नए साल में रिजोल्यूशंस बनाना है। आज ही बैठ के लिखे डायरी में कि मुझे क्या क्या करना है। तो एक तो सबसे अगत्य की चीज़ है जो है आपके जीवन में बहुत ज़्यादा सकारात्मक परिवर्तन लाने वाली चीज़ है, सुबह जल्दी उठना। हम लोग आलस करते हैं, प्रोक्रास्टिनेशन करते हैं, इससे हमारा मन वीक बनता है, हमारे मन की शक्ति नीचे आ जाती है, डाउन होती है। हमारे मन पर हमें कंट्रोल होना ही चाहिए, इसलिए हमें सुबह जल्दी उठना ही है। लेकिन हमारे सालों की आदत है तो उसको अचानक तो नहीं बदल सकते। तो उसके लिए हमें एक सिंपल ट्रिक है, वो करनी है। अगर हम सुबह सात बजे रोज़ उठते हैं, हमारा लक्ष्य है सुबह छः बजे उठने का, तो हमें कल कल सुबह ही अलार्म नहीं लगा देना है। कल सुबह हमें सात की जगह पौने सात बजे का अलार्म लगाना है। एक महीना तक हमें पौने सात बजे का अलार्म लगाना है। मतलब हम खाली पंद्रह मिनट आगे उठेंगे, पंद्रह मिनट जल्दी उठेंगे। अब दूसरे महीने पौने सात की जगह साढ़े छः बजे का अलार्म लगाना है, पंद्रह मिनट और आगे, पूरा महीना इस इस तरह हम आधा घंटा जल्दी उठे। फिर तीसरे महीने हमें और पंद्रह मिनट आगे, मतलब कि सवा छः बजे का अलार्म लगाना है, और ज़्यादा पंद्रह मिनट पंद्रह मिनट उठ गए, मतलब फोर्टी फाइव मिनट्स जल्दी उठ गए। चौथे महीने हमें छः बजे का अलार्म लगाना है, मतलब सात से सीधा हम छः बजे पर आ गए, एक घंटा जल्दी उठ गए। लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए हमें चार महीने की जर्नी करनी पड़ी। लेकिन चार महीने की जर्नी आपको सक्सेस लाएगी ही, सफलता लाएगी ही, आप उठ ही जाओगे। ऐसे स्टेप बाय स्टेप ही आगे बढ़ना होता है। हम अचानक मन में संकल्प करें कल से उठ जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। हमारा मन को धीरे धीरे ट्रेनिंग देनी पड़ती है, मन और शरीर दोनों को ट्रेनिंग देनी पड़ती है। यह ट्रेनिंग मैंने आपको बताई कि चार महीने का लक्ष्य रखें और एक घंटा आप जल्दी उठ जाएंगे। इस सुबह जल्दी उठने से हमें बहुत ही ज़्यादा सकारात्मक ऊर्जा का अनुभव होता है। जीवन में हमेशा कुदरत के साथ तालमेल बनाए रखना चाहिए। सूर्यदेव कितने बजे उठते हैं उसी के साथ हमें उठना चाहिए या उससे पहले, लेकिन लेट नहीं। हमारे शरीर को बहुत असर करती है यह चीज़ें। हमें कुदरत के साथ तालमेल बनाने से ही हम सुखी और स्वस्थ रह सकते हैं। तो सुबह जल्दी उठने से एक और ज़बरदस्त फ़ायदा ये होता है कि हमारा पेट साफ होता है और आप जानते ही हैं कि पेट ही ऐसा है जिससे हम सभी बीमारियों को न्योता दे सकते हैं। पेट अगर स्वस्थ नहीं होगा तो बहुत सारी बीमारियों को हम न्योता देंगे। इसलिए पेट को साफ रखें, उसके लिए सुबह जल्दी उठना ही है। अगर हम लेट उठते हैं तो सूर्योदय के बाद उठते हैं तो गर्मी के कारण शरीर के अंदर, आंतों के अंदर वह मल जम जाता है और हम कब्ज़ में, वह कब्ज़ में रूपांतर होता है। मतलब कब्जियत का, कब्ज़ का कारण है लेट उठना। इसलिए सुबह जल्दी उठे, गर्म पानी पिए या ठंडा पानी पिए, उठ के तुरंत पानी पिए और पेट साफ करने पे ध्यान दें। सुबह जल्दी उठने से ऑटोमेटिक पेट साफ होता ही है, यह भी एक लाभ है, लेकिन आपको प्रैक्टिस करके देखना पड़ेगा, अनुभव करके देखना पड़ेगा। तो पेट साफ रहेगा तो आप स्वस्थ रहोगे, आपका शरीर स्वस्थ रहेगा और शरीर स्वस्थ रहेगा तो आपका मन भी स्वस्थ ही रहेगा, ये याद रखना। ये एक चीज़ आपको 2023 में करनी है। दूसरी चीज़, पूरे दिन में कभी भी सुबह जल्दी उठ के करो तो तो बेटर है, लेकिन पूरे दिन में कभी भी शारीरिक व्यायाम, physical exercise पे ध्यान देना है। मतलब ऐसा नहीं कि एक घंटा पूरा physical exercise करे, लेकिन ऐसा करे कि हमारे शरीर को चलाते रहें, हमारे शरीर को दौड़ाते रहे, गतिविधि में रखें, एक्टिव रखें, physically active रहें, उससे आपके हेल्थ में ज़बरदस्त परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। एक्सरसाइज, yoga, जिम, स्विमिंग, दौड़ना, चलना, कोई भी एक्सरसाइज आप कर सकते हैं, लेकिन शरीर को physically active रखना यह हमारा एम है। खाली ऐसे ही मोबाइल के साथ सोफे पे पड़े रहना है, ऐसा नहीं करना है। हमें 2023 से हमारे जीवन में नया कुछ पाने की ओर आगे बढ़ना है तो physically active रहना ज़रूरी है। शरीर को ज़्यादा से ज़्यादा चलाएं, चलने की हैबिट डेवलप करें। चलने से हमारे शरीर के अंदरूनी अंगों को भी व्यायाम मिलता है। कोई भी physical exercise करे, शरीर के आंतरिक अंगों को व्यायाम मिले, वह भी हमें देखना है। इसलिए yoga, योग, आसन, प्राणायाम बेस्ट है, तो वो आप करें तो बेस्ट है। अगर नहीं कर पाए तो वैसे जैसे बताया, एक महीने में पंद्रह मिनट, दूसरे महीने पंद्रह मिनट, इस तरह भी आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन लक्ष्य बनाए कि साल के अंत, साल के अंत तक मैं यह प्राप्त करूंगा। उस, उस लक्ष्य की और प्राप्ति के लिए आपको एक महीना, दो महीना, तीन महीना इतना इतना करूंगा, यह लक्ष्य बनाना है। तो इस तरह आपको physically active रहना है, यह दूसरा नियम है। तीसरी बात बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वह है gratitude, कृतज्ञता, आभार भाव, थैंक्स का भाव। हमें जो कुछ भी मिला है उसके लिए कृतज्ञ बनना है, कृतज्ञ बनना है। मतलब भगवान ने मुझे इतना कुछ दिया, उसके लिए धन्यवाद। कुदरत ने मुझे इतना कुछ दिया, उसके लिए मैं कुदरत का आभारी हूँ। इस तरह हमारे जीवन में जो जो भी हमें मिला है, अब तक हमें जीवन में जो भी प्राप्त हुआ है, उसके लिए आभारी बनना है। यह आभार भाव आपके जीवन को पूरा परिवर्तित करेगा। आपको नियम करना है कि पहली तारीख से कल से ही मैं पूरे आभार भाव के साथ जीऊँगा। हमें जो नहीं मिला है उसके बारे में सोचना नहीं है। हम ज़्यादातर यही करते हैं, हमारा फोकस नेगेटिव चीज़ पे ही होता है कि मुझे ये नहीं मिला, मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, मुझे ये क्यों हुआ, उसने मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ। हमारा फोकस नेगेटिव बातों पर ही होता है, इसलिए हम जीवन में नेगेटिव चीज़ें ही प्राप्त करते हैं। अब हमारा फोकस पॉजिटिव चीज़ पे रहेगा तो आपको पॉजिटिव चीज़ें ही मिलेगी। आपका पॉजिटिव चीज़ों पर फोकस मतलब कृतज्ञता का भाव। पूरा दिन पूरा दिन रात कृतज्ञता के भाव में रहे। सुबह आँख खुली, हे भगवान मेरी आँख खुली, उसके लिए आभार। हे ईश्वर मुझे नया दिन दिया, उसके लिए आभार। अब मैं चल रहा हूँ, हे मेरे पैर आपका आभार कि आपने मुझे इतने सालों तक साथ दिया। मेरा शरीर उसका आभार कि आपने मुझे इतने सालों तक सालों तक साथ दिया, लेकिन मैंने ही आपको नहीं संभाला, मुझे माफ़ करना, लेकिन मैं अब से शरीर पे ध्यान दूंगा। इस तरह कोई भी चीज़ पे कृतज्ञता का भाव पूरा दिन जो भी आपको सामने है, कुदरत का आभार मानिए, ईश्वर का आभार मानिए, आपके घर वालों का आभार मानिए, माता पिता का आभार मानिए। इस तरह पूरे दिन आभार भाव में जीना है। यह आभार भाव में जीना मन में मन में बहुत ही जादुई परिवर्तन करेगा। ये इसका अनुभव मैंने किया है। इसके लिए पूरा 28 दिनों का course भी है, वह भी आप कर सकते हैं अपनी यूट्यूब चैनल पे, द मैजिक हैप्पीनेस course. यह course 28 दिनों का है। इसको करके भी आप कृतज्ञता का भाव हमारे मन के अंदर डेवलप कर सकते हैं। तो हमें पूरे दिन ऐसे आभार भाव में जीना है। कोई हमारे साथ कुछ भी करे, अच्छा करे बुरा करे, उनको स्माइल के साथ बोलिए थैंक यू, आपका आभार कि आपने मुझे यह एक लेसन सिखाया। इस तरह कोई भी चीज़ में, नेगेटिव चीज़ में, पॉजिटिव चीज़ में आभार, थैंक यू, थैंक यू बोलते रहे। जो भी सामने मिले उसको थैंक यू बोलते रहे। जो भी सामने मिले, आपके घर में कोई काम करने आए, आप ऑफिस में, आपके ऑफिस में आपका कोई काम करके दें, सबको थैंक यू बोलते रहे, स्माइल के साथ थैंक यू बोलते रहे। यह आपके जीवन में एक जादुई परिवर्तन लाएगा। इसके लिए आप the magic course, happiness course करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अब आज्ञा दे, पहली तारीख से कल से जीवन को बदलना है, इन चीज़ों पर ध्यान देना है जो मैंने कहा है। तो फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ नए साल में। थैंक यू, धन्यवाद।